दूस्तो जिनमें अकेले चलने का होसला होता है उनके पीछे एक दिन काफला होता है जी हाँ हम बात कर रहे हैं एक ऐसे ही शक्स की जिनके होसले ने उनके हर्स अपने को हकीकत कर दिया हम बात कर रहे हैं LA गोनी की और बिग बॉस में LA गुनी और जास्मिन भासन सबसे ज़्यादा पसंद किये जाने वाले कॉंटेस्टेंट्स हैं तो चलिए आज की हमारी स्लाइफिस्टेल वीडियो में हम बात करते हैं बिग बॉस के पॉपिलर कॉंटेस्टेंट LA गुनी की जिन्दगी के बारे में LA अपनी स्कूलिंग जमू में पूरी करने के बाद कॉलेज की पढ़ाई करने के लिए चंदीगर शिफ्ट हो गए वहाँ उनके अच्छे लुक और परसनालिटी की वज़े से कई मॉडलिंग आफ़र्स आने लगी LA पेशे से एक एक्टर और मॉडल है अब चलिए दोस्तों बात कर लेता है LA के केरियर के बारे में चंदीगर में रहते हुए LA को पंजाबी भाषा में अच्छी कमांड मिल गई थी इसी वज़े से उन्हें टीवी की कुईन एकता कपूर का शो ये है महबते आफ़र हुआ जिसमें उन्हें पंजाबी मुंडे रोमी भला का किरदार नभाया हाला कि LA का पहला शो चैनल वी का शो दस सीरियल रहा लेकिन शो की छे महीने बाद ये शो आफ़र हो गया पर LA को पॉपिलरिटी मिली ये है महबते से उनका किरदार रोमी भला जो सपोर्टिंग रूल होने के बावजूदी काफी पॉपिलर हुआ था और आपको बता दें कि करण पटेल के साथ LA की खास बांडिंग भी बनी LA ने करण को अपने बड़े भाई का दर्जा दिया है और यहां तक की करण और अंकिता की शादी कराने में भी LA बने थे जोडी मेकर और अब LA अंकिता के राकी ब्रदर भी है LA बाला जी के कई शोज में नजर आए जैसे कुछ तो है तेरे मेरे दर्मिया ये कहां आ गए हम दिल ही तो है और नागिन थरी जैसे कई शोज पैसा और फेम तो LA को मिल ही रहा था और साथी साथ LA कई काई कांट्रोवर्सीज में भी पढ़ गए जैसे कि शिरुवाती दिनों में LA को काफी दिक्कत हुई मुंबई में रहने के लिए कई रिपोर्स में ये आया कि LA के मताबक उन्हें कश्मीरी मुस्लिम होने का खामयादा उठाना पड़ा जिस वज़ा से उन्हें मुंबई में कहीं रहने के लिए घर नहीं मिल रहा था खबरों के अनुसार जिस घर में LA रहते थे वो एक रेंटिड फ्लैट था और उनके लेंडलोड ने उन्हें घर को खाली करने का कह दिया तिर्फ इसी वज़ा से के LA कश्मीरी मुस्लिम थे LA ने मीडिया में आकर इस मुद्धे पर बात भी की उस समय LA के बड़े भाई अरसलन जो अल्रेडी मुंबई में काफी सालों से रहते थे उन्होंने LA को अपने घर में जगा दी और LA के कुछ स्टेट्मेंट्स ने कई कांट्रोवर्सीज भी खड़ी करी और इन सब कांट्रोवर्सीज के बीच में LA के साथ जो चटान बनकर खड़ी रही वो थी नतासा स्टेंकोविक LA और नतासा ने कई सालों तक एक दूसरे को डेट भी किया मॉडलिंग डेल्स से दुनों साथ थे और एक दूसरे के साथ काफी खुश भी थे दुनों ने साथ काफी फोटो शूट भी करवाए करन पटेल की शादी में LA और नताशा पहली बार मीडिया के सामने आए पर दोनों ने अपने रिष्टे को कभी पबलिकली कबूल नहीं किया फिर बताया जाता है कि दोनों की बीच में काफी मिसंडेस्टेंडिंग होने लगी थी और दोनों ने म्यूचली ब्रेक अप कर लिया था उसके बाद LA का लिंक अप क्रिशन मुखर जी के साथ होने लगा कई बार दोनों को साथ देखा गया अब जहां एक और LA के कैरियर में सब ठीक चल रहा था वही उनकी लाइफ में खत्रों के खिलाडी की शिरुआत हुई जी हाँ LA खत्रों के खिलाडी सीजन 9 का हिस्सा थे शो में LA ने काफी धमाकेदार स्टंड्स पी किये वहाँ उन्हों ने बताए कि उन्हें एक्रोफोबिया है उन्हें उची बिल्डिंग्स या उचाई देखकर ही चक्कर आते हैं शो में LA का होसला बनी थी जैस्मिन भासन जो खुद कई सारे बहतरी ने स्टंड्स को काफी असानी से कर रही थी और इसके बाद एक बार फिर LA के लिंक अप रूमर्स आने लगे खबरों की माने तो शो के दारान जास्मिन और LA दोनों काफी वक्त साथ में गुजारते थे वापस आने के बाद भी दोनों कई इवेंट्स और पार्टीज में साफ दिखाई दिये पर दोनों अब तक अपने रिष्टे को लेके चुपी में रहे और इसके बाद LA नच्बल ये सीजन नौ का हिसा भी बने अपनी एक्स गर्फरेंड नतासस टंकोविक के साथ क्योंकि शो का थीम था एक्स कपल वहां नताशा और LA की केमेस्टी को देखकर लगा कि दोनों में प्यार अभी भी है और दोनों शायद फिर पैच अप कर ले और इस शो में LA और नताशा ने कई बहतरीन परफॉर्मंसिस दिये LA और नताशा शो तो नहीं जीत पाए पर टॉप फोर में जरूर शामिल हो गए आपको बता दें कि LA एक बहुती बहतरीन सिंगर भी है वो आए दिन इंस्टेग्राम पर अपनी सिंगिंग के वीडियोस अपलोड करते रहते हैं और रिसनली LA बिग बॉस का हिस्सा बने हुए है और इनका और जैस्मिन का कपल लोगों के द्वारा भीहत पसंद किया जा रहा है दोस्तों अगर आपको भी LA और जैस्मिन का कपल पसंद आया तो इस वीडियो को दो लाइक अब चलिए दोस्तों आपको मिलवाते है LA के परिवार से LA के पिता का नाम अमजद गोनी का घर दिखाते हैं LA अपने परिवार के साथ मुंबई में एक शांदर अपार्टमेंट में रहते हैं जिसकी केमद है पांच करोड़ रुपए और इन फोटोज और वीडियो में आप इनके घर की को जलक देख सकते हैं अब चलिए दोसो बात कर लेता है LA गोनी की इंकम के बारे में LA गोनी किसी भी सीरियल में काम करने के एक एपिसोड के पांच लाख रुपए चार्ज करते हैं LA किसी भी ब्रेंड प्रोमोशन या इंडोस्मेंट के दस लाख रुपए चार्ज करते हैं अब चलिए दोसो बात कर लेता है लेड़ियो की नेटवर्ट's के बारे में 2020 के साफrant, cyaan, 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 cyaan and gyan Verb, cyaan, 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 और अपर नेटवर्ट's के बाराई में साट गर के साथ और हमें कमेंट करके बता हुए next video किस Big Boss के contestant पर देखना चाहते हैं आप